एक गाव में धोबी रहता था, उसके पास एक गधा था, अपने गधा का धोबी रोज कपड़ा नदी तक ले जाने में और लाने में इस्तिमाल करता था। एक दिन जल्दी काम खत्म हो गया, तो धोबी गधा के घास चरने के लिए छूर के आ गया, तो गधा की घास चरते चरते बहुत दूर निकल गया, तो गधा भूल गया घर जाने का रास्ता, तो धोबी उधर खोजने लगा गधा का, खोजते खोजते एक परोस के गाव में च चला गया, वहां गया तो रात हो गया, तो एक आदमी मिला तो कहा, क्या आपने इस रास्ते गध्धा जाते देखे हैं, तो आदमी ने बोला, नहीं आपके गध्धा नहीं देखा हूं, लेकिन हमारे घर के पीछा एक दो दिन से लगता है कि कोई जानवर रहता है, क्या पता आपका गध्धा भी हो सकता है, तो धोबी बोला, तो चलिए आपके घर चलते हैं, तो धोबी उस आदमी के घर गया, तो उस आदमी के घर में बस एक लड़का था, तो कुछ देर बाद बारिश होने लगा, तो आदमी बोला अपने लड़का से, नहीं बाफ का डर है, नही शेर के सबसे ज़्यादा दर है टिपटिप के मतलब कंबल सूखने के लिए रखा था बारिश का दर था कि कही गिला न हो जाए तो घर के पीछा जो जानवर रहता था वो गधा नहीं बलकि बाग रहता था जब बाग आदमी के बाद सुना तो घर के पीछे बाग सोच में जानवर है जल्दी यहां से निकलते हैं ज्यादा देर रुकना यहां ठिक नहीं है तो बाग भागने के लिए रास्ता इधर उधर देखने लगा तो धोबी के कान में आवाद सुनाई दी तो धोबी ने कहा लगता है कि यहीं है मेरा गधा धोबी तुरंट बाग के पीट पर कूद कर बैठ गया मोटा सा बंबू लेकर और रात के समय था और धोबी बाग को पीटने लगा बिना कुछ बोले और बाग भागते रहा बिना कुछ बोले और बाग मन ही मन समझ गया कि सच में टिप टिप बहुत खतरनाक जानवर है तो धोबी लागतार बाग को पीट रहा था बिना देखे तो पीटते पीटते सुबह हो गया और धोबी के नजर पड़ा बाग पर तो दरने लगा और धोबी अपना जान बचाने के लिए सोचने लगा तो एक पेड मिला तो पकड़ के लटक गया और बाग भागते रहा और धोबी गया घर तो देखा गधा घर आकर बैठा है ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल लाइक एवं सब्सक्राइब करें और दोस्तों के पास शेर करें